चलिए, हम लोग बात कर रहे थे वनडे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस लिए जा रहे हैं और उनके आंसर बताए जा रहे हैं। याद रखिए, इन सभी टेस्टों में आपके वही क्वेश्चंस लिए जा रहे हैं जो तो ये आप पहले परीक्षा में पूछे जा चुके हैं या पूछने की पूरी संभावना है आने वाली परीक्षाओं में। तो याद रखिए, इस तरह के वनडे एग्जाम में आप देख सकते हैं जो भी स्टेट एग्जाम करवाता है, चाहे वो शिक्षक का हो या पुलिस, दरोगा, एस एस सी, Bank, railway, इस तरह के क्वेश्चंस आपके जिस भी परीक्षा में पूछे जाते हैं उन सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे। ठीक है, तो इस तरह के हम लोग पंद्रह टेस्ट अभी तक खत्म कर चुके हैं, ये आपका सोलहवां टेस्ट है। और एक बात और याद रखिए, अगर कई लोगों का कहना है कि मुझे नोटिफिकेशन नहीं मिलता है, तो याद रखिए जो बेल आइकन है इसे प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी आपकी क्लास आती है आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और वैसे भी आपका सुबह आपका सिविल सर्विस और स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए टेस्ट आ रहे हैं और शाम को आपका वनडे एग्जाम के लिए। ठीक है, पहली बार संयुक्त राष्ट्र शब्द का प्रयोग कब किया गया था? पहली बार संयुक्त राष्ट्र शब्द का प्रयोग कब किया गया था? ये आप देखेंगे एक जनवरी उन्नीस सौ बयालीस को, एक जनवरी उन्नीस सौ बयालीस को। यहाँ आपको कुछ सामान्य जानकारी दे दूं कि आपके जो भी राष्ट्रीय संगठन है, जैसे आपका निर्वाचन आयोग हो गया, आपका वित्त आयोग हो गया, चुनाव आयोग, मतलब समझ रहे हैं, नीति आयोग, योजना आयोग, इस तरह से आपके जो भी संगठन है महत्वपूर्ण, उन सब के बारे में हम लोग विस्तार से बात कर चुके हैं। और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों में जब आप देखेंगे यूनेस्को, संयुक्त राष्ट्र संघ, W H O, W T O, इन सब के बारे में हम लोग बहुत विस्तार से बात कर चुके हैं। अगर कोई संगठन छूटा हो तो उसका भी बताइए, उसके बारे में भी आपको बता दूंगा। तो महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें सभी संगठन डले हुए हैं। और याद रखिए, इन संगठनों से संबंधित क्वेश्चंस आपके हर साल बनते हैं, एक ना एक क्वेश्चंस आपका हर परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो यहाँ कुछ सामान्य जानकारी दे देता हूँ संयुक्त राष्ट्र के बारे में, जिसे यूनाइटेड नेशंस बोलते हैं आप लोग। इसकी स्थापना चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को की गई। संयुक्त राष्ट्र कब आया अस्तित्व में? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा कहाँ? कहाँ देखने को मिलेगा इसका मुख्यालय? ये न्यूयॉर्क में मिलेगा, यूनाइटेड स्टेट में, ठीक है, अमेरिका में, ठीक है, याद रखिए। कई बार मुख्यालय के बारे में भी पूछ लेता है। निम्न में से किसी अणुशक्ति के शांतिपूर्ण उपयोग के लिए गठित कमीशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था?
निम्नलिखित में से किसे अणुशक्ति के शांतिपूर्ण उपयोग के लिए गठित कमीशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? तो ये थे doctor H J Bhabha, doctor H J Bhabha, ठीक है, जिसे आप लोग होमी जहांगीर भाभा भी बोलते हैं। इनके जन्म की अगर बात करें तो इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ नौ को मुंबई में हुआ था भारत में, और इनकी मृत्यु आप इनकी हुई थी चौबीस जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को। ठीक है, ये परमाणु वैज्ञानिक थे, तो याद रखिए इनके जन्म को भी, कई बार क्वेश्चंस बन जाता है इससे भी इनका। चलते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्या है क्वेश्चन हमारा? धरती रक्षा कोष की स्थापना किसने की, किस हेतु की गई है? धरती रक्ष रक्षा कोष की स्थापना किस हेतु की गई है, यानी कि इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य देखेंगे आप लोग पर्यावरण संरक्षण हेतु, पर्यावरण पर्यावरण संरक्षण हेतु, ठीक है, पर्यावरण संरक्षण हेतु। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से किस संस्था का गठन उन्नीस सौ चवालीस के ब्रेटन वुड्स समझौते के अधीन हुआ था? क्वेश्चन क्या है आपका? निम्नलिखित में से किस संस्था का गठन उन्नीस सौ चवालीस के ब्रेटन वुड्स समझौते के अधीन हुआ था? आप देखेंगे इसमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का भी हुआ था और विश्व बैंक का भी हुआ था, यानी कि आपका डी ऑप्शन सही होगा, एक और दो। वैसे आपको तीनों के बारे में मैं कुछ सामान्य जानकारी दे देता हूं, वैसे आपके इनके बारे में विस्तार से बात कर चुका हूं, तो आप जाके वहां देख सकते हैं अगर आपको ज़्यादा ही विस्तार में पढ़ना है, और बहुत विस्तार से पढ़ाया गया है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के बारे में। तो इसकी स्थापना हुई थी जुलाई उन्नीस सौ चवालीस को। इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा कहाँ? वॉशिंगटन डी सी में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। ठीक है, विश्व बैंक की अगर हम बात करें तो इसकी स्थापना जुलाई उन्नीस सौ चवालीस में ही हुई थी। इसका मुख्यालय आपको वॉशिंगटन डी सी यूनाइटेड स्टेट्स में देखने को मिलेगा। फिर आपका एशियन विकास बैंक की अगर बात करें तो इसका मुख्यालय आपको मिलेगा फिलीपींस में देखने को। कहाँ? फिलीपींस में। और इसकी स्थापना उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को। ठीक है, याद रखिए। इनसे आपके या तो मुख्यालय के बारे में पूछ लेगा या फिर मेंबर्स के बारे में पूछ लेता है कई बार, तो इसके लिए आप लोग पढ़ लीजिए थोड़ा, और इसके मेंबर और इनका मुख्यालय कब स्थापना हुई, ये सामान्य जानकारी याद रखिए, क्योंकि हर बार क्वेश्चन आता है आपका। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्या है अगला क्वेश्चन हमारे सामने? भारत अब अब तक कितनी बार सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य निर्वाचित हो चुका है? भारत अब तक कितनी बार सुरक्षा परिषद का सदस्य, अस्थायी सदस्य हो चुका है भारत? तो इसे देखेंगे आप लोग, अभी तक सात बार हो चुका है। कब तक? सात बार। ठीक है, और याद रखिए अभी हाल में ही चुने, दूसरी बार चुने जाने की, यानी कि आठवीं बार चुने जाने की बात की जा रही है। इसमें आप देखेंगे पंद्रह अस्थायी सदस्य, सॉरी पांच स्थायी सदस्य होते हैं और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। ठीक है, तो याद रखना इसमें अभी तक सात बार चु, चुना जा चुका है, लेकिन आगे अभी घोषणा हो चुकी है, आगे जो भी होगा अपडेट बना रहेंगे। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवेवां सदस्य देश कौन है? संयुक्त राष्ट्र का एक सौ तिरानवेवां देश सदस्य कौन सा है? तो यह दक्षिणी सूडान। कौन सा? दक्षिणी सूडान। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ बानवेवां सदस्य कौन सा था? संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ बानवेवां सदस्य कौन सा था? तो ये था मॉन्टेनिग्रो। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अगर वर्तमान में हम लोग बात करें कि संयुक्त राष्ट्र संघ में कितने सदस्य हैं, तो आप देखेंगे एक सौ तिरानवे सदस्य हैं। कितने? एक सौ तिरानवे। क्वेश्चन है हमारे सामने, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव कौन है? वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव कौन है? मुझे लगता है कि आपको याद रखनी रखना चाहिए। अभी आपने देखा है इन एंटोनियो गुटरेस हैं, एंटोनियो गुटरेस हैं। पहले थे बान की मून इनसे पहले, अभी कौन है? एंटोनियो गुटरेस। याद रखिए क्या होता है कि जब भी मोबाइल से इस तरह की क्लास लेता हूँ तो बड़ा मतलब पेन का इसमें व्यवस्था नहीं रहती है, लेकिन आप जब लैपटॉप पर लेता हूँ तो बेहतर उसमें प्लेट रहती है, पूरा आपका डिजिटल प्लेट, उस पर आराम से लिख जाता है। तो सुन लीजिए, आराम से सुन लीजिए आप लोग, एक बार और बता देता हूँ कि इसमें आपको देखने को मिलेगा जो संयुक्त राष्ट्र के वर्तमान महासचिव हैं, इनका नाम है एंटोनियो गुटरेस। एंटोनियो गुटरेस एक पुर्तगाल है। कहाँ है? पुर्तगाल के। ठीक है, चलते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्या पूछ रहा है अगला क्वेश्चन हमारा।
संयुक्त राष्ट्र महासचिव एक बार में कितने समय के लिए चुना जाता है? संयुक्त राष्ट्र महासचिव एक बार में कितने समय के लिए चुना जाता है? ये आप देखेंगे पाँच साल के लिए। कितने? पाँच वर्ष के लिए। एक तरह से आप कह सकते हैं कि पाँच साल इनका कार्य कार्यकाल होता है। ठीक है, जिस तरह आपके राष्ट्रपति प्रधानमंत्री का होता है ना, प्रधानमंत्री को तो पाँच साल का वैसे होता है इनका कार्यकाल, पहले भी हटाया जा सकता है। क्वेश्चन है हमारे सामने, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है? इन सभी संगठनों के बारे में बता चुका हूँ बड़े विस्तार से, तो इसलिए आप लोग अच्छे से पढ़ लें। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ है? आपको देखने को मिलेगा जेनेवा में। कहाँ? जेनेवा में। सामान्य जानकारी एक दे देता हूँ डब्ल्यू एच ओ के बारे में। सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को इसकी स्थापना की गई थी। इसका मुख्यालय आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। ठीक है, याद रखिए। और सात अप्रैल को आप देखते हैं कि स्वास्थ्य दिवस भी मनाया जाता है, इसी की याद में एक तरह से। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये है आपका पेरिस फ्रांस में। पेरिस फ्रांस में। अगर इसकी स्थापना की बात करूं तो आप देखेंगे कि सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुई थी। कब? सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, और भारत इसमें जुड़ा था, यानी कि भारत इसमें शामिल हुआ था आपका उन्नीस सौ छियालीस में। भारत इसका सदस्य बना था उन्नीस सौ छियालीस में। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? महासभा और सुरक्षा परिषद दोनों। क्या होगा इसमें? ए और बी दोनों, यानी कि सी ऑप्शन आपका एक और दो दोनों। ये सभी आपके यू एन के ही भाग हैं। ठीक है, याद रखिए किसके? यू एन के ही भाग हैं। क्वेश्चन है हमारे सामने, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितना होता है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो नौ वर्ष का होता है। कितने? नौ वर्ष का होता है, नौ साल का।
क्वेश्चन है हमारे सामने, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है? तो आप देखेंगे पंद्रह। कितना? पंद्रह। ए ऑप्शन सही है आपका। ए ऑप्शन कैसा है? सही है। याद रखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा the Hague, Netherlands में, ठीक है, याद रखिए। और ये किसका संगठन है, एक तरह से भाग है ये आपका उसी का यू एन यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ का भाग है। ये भी आपका उन्नीस सौ पैंतालीस के आसपास बन चुका था, पैंतालीस में, ठीक है। सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का चुनाव कितने समय के लिए किया जाता है? सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों का चुनाव कितने समय के लिए होता है? चार वर्ष के लिए। कितने? सॉरी, चार नहीं, दो वर्ष के लिए, माफ करिएगा। क्या होता है कि कभी कभी गलती हो जाती है, तो आप लोग ऐसा किया करिएगा, अगर अगर गलती हो जाती है तो आप लोग सुधार के से नीचे लिख दिया करिएगा, ठीक है। सुरक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सुरक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? न्यूयॉर्क में। सुरक्षा परिषद के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? मेंबरों की बात की जा रही तो पंद्रह। कितने हैं? सुरक्षा परिषद के सदस्यों की संख्या है पंद्रह, जिनमें से पांच स्थायी हैं और दस आपके अस्थायी हैं। जिनके पास पांच स्थायी हैं उनके बारे में हम पिछले क्लास में पूरी बात कर चुके थे। और याद रखिए उन्हें वीटो शक्ति मिली हुई है, पावर, इसलिए आप देखते हैं कि विवाद में बने रहते हैं कि सुधार होना चाहिए इसमें। महासभा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? महासभा का मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा न्यूयॉर्क में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट और ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने अटलांटिक चार्टर पर हस्ताक्षर कब किए थे? अमेरिकी राष्ट्रपति रूजवेल्ट और ब्रिटिश प्रधानमंत्री चर्चिल ने अटलांटिक चार्टर पर हस्ताक्षर कब किए थे? ये बात है चौदह अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस की, चौदह अगस्त उन्नीस सौ इकतालीस की, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। डी ऑप्शन कैसा है अपना? बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, संयुक्त राष्ट्र चार्टर के किस अनुच्छेद में गैर सरकारी संगठन शब्दावली प्रयुक्त की गई है? संयुक्त राष्ट्र चार्टर के किस अनुच्छेद में गैर सरकारी संगठन शब्दावली प्रयुक्त की गई है? तो ये आप देखेंगे अनुच्छेद इकहत्तर में, अनुच्छेद इकहत्तर में, यानी कि ए शब्द, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है।
क्वेश्चन है हमारे सामने अगला, नीला हेलमेट शब्द निम्नलिखित में से किससे जुड़ा है? नीला हेलमेट हेमलेट सॉरी हेमलेट शब्द किससे जुड़ा हुआ है? ये आपका संयुक्त राष्ट्र शांति सेना से, संयुक्त राष्ट्र शांति सेना। डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ पैंसठ के भारत पाकिस्तान युद्ध के समय संयुक्त राष्ट्र संघ के जिस महासचिव की भूमिका सराहनीय रही वे थे, कौन थे? आप जानते हैं कि उन्नीस सौ पैंसठ में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था और इसमें पाकिस्तान को मुँह की खानी पड़ी थी। अभी तक जितने भी युद्ध हुए पाकिस्तान से हमारे, उसमें पाकिस्तान को हार का मुँह देखना पड़ा, फिर भी वाज नहीं आता है। एक बुंदेलखंड में आप लोगों ने कहावत सुनी होगी कि कुत्ते की पूंछ पुंगैया में डाली और जब निकाली तो वो टेढ़ी की टेढ़ी निकली। यही हाल है पाकिस्तान का। समझ रहे हैं आप लोग कि हर बार मुँह की खानी पड़ती है, फिर भी समझ में नहीं आता है उसे। तो ये थे यू थांट। कौन थे? यू थांट थे उस समय महासचिव। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन सा पदासीन सेक्रेटरी जनरल ए हवाई हादसे में मारा गया था? यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ का कौन पदासीन सेक्रेटरी जनरल का एक हवाई हादसे में मारा गया था? तो ये थे डैग हैमरशोल्ड, यानी कि बी ऑप्शन सही है। क्या है? बी ऑप्शन सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? आई सी जे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में प्रथम भारतीय मुख्य न्यायाधीश थे डॉक्टर नागेंद्र सिंह। कौन थे? डॉक्टर नागेंद्र सिंह। ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस भारतीय ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों पद को सुशोभित कर देश का गौरव बढ़ाया? किस भारतीय ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश पद को सुशोभित कर गौरव देश का गौरव बढ़ाया? B N Rao, Shri R S Pathak, doctor Nagendra Singh, ये सभी लोग थे, यानी कि उपयुक्त सभी। इसमें डी होगा आपका, क्या होगा? डी। क्वेश्चन है हमारे सामने, संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम महासचिव कौन थे?
संयुक्त राष्ट्र संघ के प्रथम सचिव कौन थे? तो ये थे ट्रगवेली, ट्रगवेली। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत ने कब से भागीदारी कब से प्रारंभ की थी? संयुक्त राष्ट्र संघ में भारत ने कब भागीदारी इसके गठन, यानी कि समझिए कि जब इसका संयुक्त राष्ट्र संघ का एक तरह से आप समझिए कि स्थापना हुई थी तभी से भारत इसमें शामिल हो गया था। क्या हुआ था? भारत तभी से इसमें शामिल हो गया था। आपका उन्नीस सौ पैंतालीस से ही भारत इसमें शामिल है। ठीक है, याद रखिए, भारत यानी कि इसके जन्म से ही भारत इसमें शामिल रहा है। आप देखेंगे कि भारत संयुक्त राष्ट्र के उन प्रारंभिक सदस्यों में शामिल था जिन्होंने एक जनवरी उन्नीस सौ बयालीस को वॉशिंगटन में संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर भी किए थे भारत ने भी। और पच्चीस अप्रैल से छब्बीस जून उन्नीस सौ पैंतालीस तक सैन फ्रांसिस्को में ऐतिहासिक संयुक्त संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन में भाग भी लिया था। किसने? भारत ने। ठीक है, क्वेश्चन है हमारे सामने, संयुक्त राष्ट्र संघ की अधिकृत भाषाओं की संख्या कितनी है? संयुक्त राष्ट्र संघ की आधिकारिक मतलब आप समझिए कि संख्या, भाषाओं की संख्या कितनी है किसमें? संयुक्त राष्ट्र संघ में। तो इसमें आप वैसे देखेंगे कि छह हों, क्या छह, सिक्स, लेकिन कौन कौन सी है ये भी आपसे पूछ लेता है। तो याद रखिए अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, रूसी और स्पेनी। अरबी, चीनी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, रूसी, स्पेनी। ठीक है, छह। क्वेश्चन है हमारे सामने, अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन जिसका मुख्यालय जेनेवा में है, इसकी स्थापना कब हुई? अंतर्राष्ट्रीय मजदूर संगठन जिसकी स्थाप जिसका मुख्यालय आपको जेनेवा में मिलेगा, स्विट्जरलैंड में, इसकी स्थापना कब हुई? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में। बहुत पुराना संगठन है ये। क्या है? पुराना संगठन है ये।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान पर अंतिम स्वीकृति किस सम्मेलन में मिली थी? संयुक्त राष्ट्र संघ के संविधान पर अंतिम स्वीकृति किस सम्मेलन में मिली थी? तो ये था सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन। ठीक है, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। अब आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन कब हुआ? सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन कब हुआ? तो ये देखेंगे पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ पैंतालीस को हुआ था। पच्चीस अप्रैल उन्नीस सौ पैंतालीस को। आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, भारत कितनी वर्षों बाद सातवीं बार सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया था? तो ये उन्नीस वर्षों बाद चुना गया था। ठीक है, अभी जो नए की बात चल रही है इसकी बात नहीं कर रहा हूं, इससे पहले की। विश्व व्यापार संगठन कब अस्तित्व में आए, यानी कि डब्ल्यू टी ओ कब अस्तित्व में आए, इससे भी आपका क्वेश्चन बनता रहा है। तो याद रखिए, संगठनों से तो मैं कहता हूं कि जितने बार आप हो सके रट लीजिए, इनसे क्वेश्चंस हर बार देखने को मिलेगा और आपके सभी संगठन पढ़ा दिए गए हैं। एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे की बात है, एक गेट को प्रतिस्थापित करके आया था। ठीक है, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। इसका मुख्यालय भी आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। कहाँ? जेनेवा स्विट्जरलैंड में। क्वेश्चन है हमारे सामने, संयुक्त राष्ट्र संघ चार्टर पर हस्ताक्षर करने वाला इक्यावनवां देश कौन था? तो ये था पोलैंड। कौन सा? पोलैंड। यानी कि आपका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। महासभा में शांति के लिए एकता प्रस्ताव कब स्वीकार किया गया था? महासभा में शांति के लिए एकता प्रस्ताव कब स्वीकार किया गया? ये बात है तीन नवंबर उन्नीस सौ पचास की, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा कि आजकल संयुक्त राष्ट्र संघ की किस अंग की सदस्य सदस्यता के विस्तार की मांग की जा रही है? तो ये है सुरक्षा परिषद की, क्योंकि आप देखते हैं कि अमेरिका, रूस, चाइना, फ्रांस और इंग्लैंड, क्या इसमें आप देखेंगे ये पांच सदस्य क्या हैं कि स्थायी सदस्य हैं। क्या है? स्थायी सदस्य हैं। तो इनमें गड़बड़ी चलती रहती है, क्योंकि आपने देखा है कि वीटो शक्ति मिली हुई है, और वीटो शक्ति का कहने का मतलब ये है कि अगर एक ने भी इस पर एक कोई प्रस्ताव पास करवाना है तो मान लीजिए चार इसके पक्ष में है और एक इसके विरोध में है, तो उस प्रस्ताव को पारित नहीं किया जाएगा, यानी कि पास नहीं किया जाएगा, यानी कि रद्द हो जाएगा। यानी कि किसी भी प्रस्ताव को अगर पास करवाना है तो सहमति पांचों की जरूरी है। इससे भी आपका क्वेश्चन बन चुका है कि इसमें कौन कौन से सदस्य हैं, चीन, फ्रांस, रूस, ग्रेट ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका। ठीक है, तो ग्रेट ब्रिटेन को भी याद रखना, रूस, फ्रांस, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका। तो इसमें सुधार की बात की जा रही है। अगर आपसे पूछे कि इसके अंगों के बारे में पूछे तो आप जानते हैं सुरक्षा परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, महासभा, सचिवालय, आर्थिक और सामाजिक परिषद और न्यायसिता ये परिषद, ये सभी आपके छह इसके मेन भाग हैं। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस बन जाते हैं। पूर्वी तिमोर सितंबर दो हज़ार दो में किस देश के साथ संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना था? तो ये बना था, आप देखेंगे स्विट्जरलैंड के साथ। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या है? बी ऑप्शन सही है। संयुक्त राष्ट्र को किससे वित्तीय सहायता प्राप्त होती है? क्योंकि आप जानते हैं इनके कामों को चलाने के लिए पैसे की जरूरत पड़ती है, यानी कि आर्थिक स्थिति इसकी होनी चाहिए। तो आप देखेंगे कि इसे सदस्य राष्ट्रों के द्वारा, सभी जो सदस्य राष्ट्र हैं इसके सदस्य हैं, उनके द्वारा इसकी मदद की जाती है। ठीक है, क्वेश्चन है हमारे सामने, किस निम्नलिखित में से किस राष्ट्र को संयुक्त राष्ट्र विउपनिवेशीकरण समिति का प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किया गया था? तो आपको याद रखना चाहिए भारत। कौन? भारत। इस तरह के क्वेश्चंस और बन जाते हैं, हमारे बारे में कुछ जानकारी रहती है। क्वेश्चन है अगला हमारा, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किस देश ने आधिकारिक रूप से तटस्थ रहते हुए रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी? द्वितीय विश्व युद्ध में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान किस देश ने आधिकारिक रूप से तटस्थ रहते हुए रूस के विरुद्ध जर्मनी की सहायता की थी? तो आप देखेंगे ये था स्पेन। कौन था? स्पेन, यानी कि हमारा बी ऑप्शन सही है। याद रखिए अगर आपसे पूछे कि द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ, तो एक सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस से दो सितंबर उन्नीस सौ पैंतालीस तक आपका द्वितीय विश्व युद्ध चला था। ठीक है, ये भी क्वेश्चंस बन सकता है। क्वेश्चन है हमारे सामने, पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किसने किया था? पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन किसने किया था? ये था U N C D, U N C D, पृथ्वी बचाओ इसे आप लोग बोलते हैं।
ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या पूछा जा रहा है, वह कौन सा देश है जिसने जनमत संग्रह के परिणाम के आधार पर संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सदस्य के रूप में शामिल होने का निर्णय लिया गया है? स्विट्जरलैंड। कौन? स्विट्जरलैंड। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, निम्नलिखित में से किस को संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनाया गया था? तो याद रखिए इसमें क्या था, प्रारंभिक गठन के अवसर पर संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा द्वारा निर्वाचित पांच सदस्यों को, इसमें आपको बता चुका हूं कि इसमें आप फ्रांस देखेंगे, रूस देखेंगे, ग्रेट ब्रिटेन भी देखेंगे और इसमें आप लोग अमेरिका देखेंगे और चीन को भी देखेंगे। ठीक है, इन पांच सदस्यों को। क्वेश्चन है हमारे सामने, पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को क्या कहते हैं? पर्यावरण और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं हम लोग अर्थ समिट या फिर पृथ्वी शिखर, यानी कि सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। याद रखिए, वैसे तो इस टेस्ट में आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं, ये नहीं कहा जा सकता है कि ये नहीं पूछेगा, क्योंकि सभी क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। दलवीर भंडारी अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में निर्वाचित होने वाले कौन से भारतीय न्यायाधीश थे? तो आप सभी जानते हैं कि पांचवें न्यायाधीश थे। कौन से? पांचवें। सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार बारह को किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का न्यायाधीश चुना गया? ये चुना गया था दलवीर भंडारी साहब को। बी ऑप्शन सही है। एक जीवित वास्तु पैदा हुई है संयुक्त राष्ट्र के बारे में यह कथन किसने कहा था? एक जीवित वास्तु पैदा हुई है यह राष्ट्र राष्ट्र के बारे में किसने कहा था? ये थे विल्सन साहब। ये कथन विल्सन साहब ने कहा था। राष्ट्र संघ का अंतिम अधिवेशन कब हुआ? राष्ट्र संघ का अंतिम अधिवेशन हुआ था अठारह अप्रैल उन्नीस सौ छियालीस को, यानी कि डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। क्वेश्चन है हमारे सामने, सैन फ्रांसिस्को सम्मेलन में उद्घाटन भाषण किसने दिया था? सैन फ्रांसिस्को में सम्मेलन में उद्घाटन भाषण किसने दिया था? तो ये थे ट्रूमैन ने। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। तो ये थे कुछ आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चंस और उनके आंसर। इस तरह के क्वेश्चंस आपके हमेशा पूछे जाते रहे हैं, तो बड़े अच्छे से पढ़ लीजिए। और वैसे आप लोग किरण सामान्य ज्ञान बुक्स आपको कवर करवाई है, उसमें सब कुछ पढ़ाया गया है, तो उसे आप लोग जाकर प्लेलिस्ट सूची में देख लीजिए। ठीक है।